हेलो दोस्तों, welcome to only civils Guru. तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं 20 फरवरी और 21 फरवरी का करंट अफेयर। I hope आपको ये सेशन पसंद आएगा और पसंद आए तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। और लास्ट में हम 19 फरवरी के करंट अफेयर का रिवीजन भी करेंगे, तो बने रहिए एंड तक और स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर वन से। हाल ही में किसने पंचतंत्र पर पहला रंगीन स्मारिका सिक्का लॉन्च किया है? Option A Narendra Modi, option B Nirmala Sitharaman या ऑप्शन सी स्मृति ईरानी या ऑप्शन डी राजनाथ सिंह। तो दोस्तों option number B is correct, Nirmala Sitharaman. ये दोस्तों निर्मला सीतारमण वित्त मंत्री हैं। इन्होंने security printing and minting corporation of India limited के सत्रहवें स्थापना दिवस के अवसर पर पंचतंत्र पर पहला रंगीन स्मारिका सिक्का लॉन्च किया है तथा वित्त मंत्री ने अपने संबोधन में कौशल को बढ़ाने में और नए कौशल को हासिल करने में तथा प्रौद्योगिकी संचालित अर्थव्यवस्था को पूरा करने के लिए इस उन्नयन पर जोर दिया है दोस्तों। तो आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड। हाल ही में भारत और किस देश ने व्यापक आर्थिक भागीदारी समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? Option A Italy, option B संयुक्त अरब अमीरात, ऑप्शन सी अमेरिका या ऑप्शन डी जापान। तो दोस्तों option number B is correct, संयुक्त अरब अमीरात। ये दोस्तों भारत और संयुक्त अरब अमीरात ने हाल ही में एक व्यापक आर्थिक भागीदारी समझौते यानी कि कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप एग्रीमेंट पर हस्ताक्षर किए हैं। और दोस्तों इन दोनों देशों को क्या लाभ मिलेगा? तो दोस्तों इन दोनों देशों के बीच के व्यापार की बढ़ने की संभावना और बढ़ जाएगी। तो आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड। निम्न में से मार्च 2022 में South Asian cross country championship और छप्पनवीं नेशनल क्रॉस कंट्री चैंपियनशिप का आयोजन कहाँ किया जाएगा? Option A New Delhi, option B Kohima, option C Mumbai या ऑप्शन डी गुवाहाटी। तो दोस्तों option number B is correct, Kohima. ये दोस्तों दक्षिण एशियाई क्रॉस कंट्री चैंपियनशिप और छप्पनवीं राष्ट्रीय क्रॉस कंट्री चैंपियनशिप 26 मार्च 2022 को नागालैंड के कोहिमा में इंदिरा गांधी स्टेडियम में आयोजित की जाएगी दोस्तों। तथा यह नागालैंड द्वारा आयोजित यह पहला राष्ट्रीय एथलीट आयोजन होगा दोस्तों।
तो आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर। निम्न में से 2023 में अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति सत्र, इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी सेशन का आयोजन कहाँ किया जाएगा? Option A Mumbai, option B Delhi, option C Dehradun या ऑप्शन डी चंडीगढ़। तो दोस्तों option number A is correct, Mumbai. दोस्तों ये अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति की कौन सी बैठक थी? तो दोस्तों ये 140वीं बैठक थी तथा इसका आयोजन मुंबई में होगा। और ये चीन के बीजिंग में ओलंपिक समिति की एक बैठक के दौरान भारत ने अगली बैठक की मेजबानी का अधिकार हासिल किया है। और अब 2023 में भारत दूसरी बार ओलंपिक समिति की बैठक की मेजबानी करेगा, जबकि मुंबई में पहली बार यह बैठक होगी। दोस्तों ये मुंबई में फर्स्ट टाइम होगी तथा इससे पहले उन्नीस सौ तिरासी में दिल्ली में इस बैठक का आयोजन हुआ था। और वहीं पे बात करें तो अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति की एक बैठक जो हुई थी उसमें भारत की तरफ से किसे शामिल किया गया था? तो दोस्तों भारत की तरफ से अभिनव बिंद्रा, नरेंद्र बात्रा और नीता अंबानी शामिल हुई थी। दोस्तों अभिनव बिंद्रा कौन है? तो अभिनव बिंद्रा भारत के पहले खिलाड़ी हैं जिन्होंने ओलंपिक में एकल प्रतिस्पर्धा में स्वर्ण पदक जीता था। वहीं बात्रा की बात करें तो ये भारतीय ओलंपिक एसोसिएशन के अध्यक्ष हैं, जबकि नीता अंबानी भारतीय ओलंपिक समिति की सदस्य हैं दोस्तों। तो आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव। हाल ही में कौन आर्थिक विकास संस्थान यानी कि Institute of Economic Growth के निदेशक के रूप में नियुक्त हुए हैं? Option A Chetan Ghate, option B दुष्यंत चौटाला, option C चेतन वर्मा या ऑप्शन डी अभिषेक सिंह। तो दोस्तों option number A is correct, Chetan Ghate. ये दोस्तों आर्थिक विकास संस्थान के चेतन घाटे को नया निदेशक नियुक्त किया है। वह 2016 और 2020 के बीच भारतीय रिजर्व बैंक की पहली मौद्रिक नीति समिति के सदस्य रह चुके थे दोस्तों। वहीं वर्तमान की बात करें तो ये स्वानसी विश्वविद्यालय वेल्स यूके में मैक्रो इकोनॉमिक्स और मैक्रो फाइनेंस में अनुसंधान केंद्र के एक बाहरी सहयोगी हैं दोस्तों। तथा इन्होंने किसका स्थान लिया है? तो इन्होंने अजीत मिश्रा का स्थान लिया है। तो आइए जानते हैं दोस्तों आर्थिक विकास संस्थान के अध्यक्ष कौन है? तो दोस्तों आर्थिक विकास संस्थान के अध्यक्ष तरुण दास हैं और इसके संस्थापक वी के आर वी राव हैं और इसकी स्थापना हुई है उन्नीस सौ बावन को। किसकी? तो दोस्तों आर्थिक विकास संस्थान की स्थापना उन्नीस सौ बावन को हुई थी।
तो आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स। हाल ही में केंद्र सरकार ने राष्ट्रीय उच्चतर शिक्षा अभियान यानी कि रूसा की योजना को कब तक जारी रखने की मंजूरी दी है? ऑप्शन ए इकतीस मार्च 2026, ऑप्शन बी इकतीस मार्च 2025, ऑप्शन सी इकतीस मार्च 2024 या ऑप्शन डी इकतीस मार्च 2022। तो दोस्तों option number A is correct, इकतीस मार्च 2026। ये सरकार ने राष्ट्रीय उच्चतर शिक्षा अभियान यानी कि रूसा की योजना को 31 मार्च 2026 या अगली समीक्षा तक जारी रखने की मंजूरी दे दी है। तो दोस्तों ये राष्ट्रीय उच्चतर शिक्षा अभियान क्या है? तो दोस्तों ये एक केंद्र प्रायोजित योजना है जिसके तहत समानता, पहुंच और उत्कृष्टता के लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए उद्देश्य से राज्य सरकार के विश्वविद्यालय और कॉलेजों का वित्त पोषण करने के लिए काम किया जाता है। तो आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन। भारतीय वाणिज्य एवं उद्योग महासंघ ने पहली बार किस महिला को अपने मीडिया एंड एंटरटेनमेंट बोर्ड का सह अध्यक्ष यानी कि को चेयर नियुक्त किया है? Option A Jyoti Deshpande, option B Arohi Mishra, option C Priyanka Srivastava या ऑप्शन डी दीपा सिंह। तो दोस्तों option number A is correct, Jyoti Deshpande. ये दोस्तों ज्योति देशपांडे जो वियाकॉम के मीडिया प्राइवेट के नेतृत्व में है और लिमिटेड को मुख्य कार्यकारी अधिकारी सीईओ के रूप में फिक्की मीडिया और एंटरटेनमेंट बोर्ड के सह अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। किसको? तो दोस्तों ज्योति देशपांडे को फिक्की मीडिया और एंटरटेनमेंट बोर्ड के सह अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया है। दोस्तों फिक्की की स्थापना हुई है 1927 में। दोस्तों किसकी? तो दोस्तों फिक्की की स्थापना 1927 में हुई है और इसका मुख्यालय नई दिल्ली में स्थित है। तो आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर एट। बिहार सरकार किस दिन को शहीद दिवस के रूप में मनाने जा रही है? ऑप्शन ए तेरह फरवरी, ऑप्शन बी चौदह फरवरी, ऑप्शन सी पंद्रह फरवरी या ऑप्शन डी सोलह फरवरी। तो दोस्तों option number C is correct, पंद्रह फरवरी। ये दोस्तों बिहार के मुंगेर जिले के तारापुर शहर में नब्बे साल पहले पुलिस द्वारा मारे गए चौंतीस स्वतंत्रता सेनानियों के सम्मान में पंद्रह फरवरी को शहीद दिवस के रूप में मनाया जाएगा। कहाँ पे? तो दोस्तों ये बिहार के मुंगेर जिले के तारापुर शहर में।
तो आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन। हाल ही में 17 और 18 फरवरी को छठा अफ्रीकी संघ और यूरोपीय संघ शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया? Option A Brussels, option B Japan या ऑप्शन सी पेरिस या ऑप्शन डी रूस। तो दोस्तों option number A is correct, Brussels. ये दोस्तों छठवां अफ्रीकी संघ और यूरोपीय संघ शिखर सम्मेलन 17 फरवरी और 18 फरवरी 2022 को ब्रुसेल्स में आयोजित किया गया, जिसमें अफ्रीकी संघ और यूरोपीय संघ के सदस्य देशों के प्रमुखों ने भाग लिया है। और इस बैठक की सह अध्यक्षता सह अध्यक्षता यूरोपीय परिषद के अध्यक्ष, सेनेगल के राष्ट्रपति और एयू के अध्यक्ष ने की है। किसने की है? तो दोस्तों इसकी अध्यक्षता सेनेगल के राष्ट्रपति और एयू के अध्यक्ष ने की है। और इस शिखर के सम्मेलन के दौरान नेताओं ने नए सिरे से साझेदारी के लिए एक संयुक्त दृष्टिकोण पर सहमति को व्यक्त किया है। तो आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर टेन। अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस किस दिन मनाया जाता है? ऑप्शन ए इक्कीस फरवरी, ऑप्शन बी बाईस फरवरी, ऑप्शन सी तेईस फरवरी या ऑप्शन डी चौबीस फरवरी। तो दोस्तों option number A is correct, इक्कीस फरवरी। दोस्तों 21 फरवरी को अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस मनाया जाता है। और दोस्तों इस दिन को मनाने का उद्देश्य दुनिया भर में अपनी भाषा संस्कृति के प्रति लोगों में रुझान को पैदा करना और जागरूकता फैलाना इसका मुख्य उद्देश्य है। तथा वर्ष 1999 में मातृभाषा दिवस मनाने की घोषणा यूनेस्को में की गई थी और वर्ष 2000 में पहली बार इस दिन को अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस के रूप में मनाया गया था। तथा अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस 2022 की थीम बहुभाषी शिक्षा के लिए प्रौद्योगिकी का उपयोग और चुनौतियाँ और अवसर पर रखी गई है। दोस्तों, अब हम करेंगे रिवीजन एक्सरसाइज और रिवीजन में आज हम करेंगे 19 फरवरी की करंट अफेयर का रिवीजन। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं क्वेश्चन नंबर वन। हाल ही में भारत की पहली वाटर टैक्सी कहाँ शुरू हुई है? तो दोस्तों, मुंबई में वाटर टैक्सी शुरू हुई है। क्वेश्चन नंबर टू है, किस राज्य में Vikram Sarabhai children innovation centre का उद्घाटन किया गया? तो दोस्तों, ये गुजरात राज्य में Vikram Sarabhai children innovation centre का उद्घाटन किया गया है। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, हाल ही में फीफा क्लब विश्व कप 2021 का खिताब किसने जीता है? तो दोस्तों, ये चेल्सी ग्रुप ने जीता है।
क्वेश्चन नंबर फोर है, भारत में बना यूपीआई पेमेंट सिस्टम को स्वीकारने वाला पहला विदेशी राष्ट्र कौन बना है? तो दोस्तों, नेपाल है जो यूपीआई पेमेंट सिस्टम को स्वीकारने वाला पहला विदेशी राष्ट्र बन गया है। क्वेश्चन नंबर फाइव, भारतीय नौसेना ने किस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल का सफल परीक्षण किया है? तो दोस्तों, ब्रह्मोस मिसाइल ने सफल परीक्षण किया है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, हाल ही में पहली मोबाइल बायोसेफ्टी लैब का उद्घाटन कहाँ किया गया? तो दोस्तों, ये नासिक में पहली मोबाइल बायोसेफ्टी लैब का उद्घाटन किया गया। क्वेश्चन नंबर सेवन है, दक्षिण एशिया का सबसे बड़ा बायो सीएनजी संयंत्र कहाँ स्थापित किया गया है? तो दोस्तों, ये इंदौर में सबसे बड़ा बायो सीएनजी संयंत्र स्थापित किया गया है। क्वेश्चन नंबर एट है, निम्न में से किस भाषा के प्रसिद्ध कवि और लेखक चनवीरा कानवी का तिरानवे वर्ष की उम्र में निधन हो गया? तो दोस्तों, ये कन्नड़ भाषा के थे और ये प्रसिद्ध कवि और लेखक थे, तो इनका निधन तिरानवे वर्ष की उम्र में हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन और हमारे रिवीजन का लास्ट है, हाल ही में किसने बीकानेर जिला क्षेत्र में स्कूली बच्चों के लिए परामर्श 2022 करियर परामर्श कार्यशाला को लॉन्च किया है? तो दोस्तों, ये अर्जुन राम मेघवाल ने परामर्श 2022 करियर परामर्श कार्यशाला को लॉन्च किया है। दोस्तों, ये है आपके कल के प्रश्न का उत्तर। आपसे क्वेश्चन किया था चिल्का झील कहाँ पे स्थित है? तो दोस्तों, चिल्का झील उड़ीसा में स्थित है। तो दोस्तों, ये था हमारे कुछ टेन इंपॉर्टेंट करंट अफेयर का सेशन। आई होप आपको पसंद आया होगा और पसंद आए तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए। और चलिए कल मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू.